हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम क्लास 10th के सोशल साइंस के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों आप इस सेशन को अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो यहाँ से आपके बोर्ड एग्जाम में 100% क्वेश्चंस पूछे जाएंगे दोस्तों। तो आप बस सीधा से अंत तक जो बने रहिएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे फर्स्ट नंबर प्रश्न को कि हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। तो आपको अगर आंसर मालूम होगा दोस्तों तो आप आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों कि हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे तो क्लोन कहे जाते थे। ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। आंसर जरूर टाइप करते चलेगा। और रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ था? तो रॉलेट एक्ट जो पारित हुआ था दोस्तों वह उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में पारित हो गया था। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आंसर जरूर टाइप करते चलेगा। और अगर आप सब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है। सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप देख लेते हैं तो आपको ए टू जेड आपके बोर्ड एग्जाम में वहां से क्वेश्चन 100% लड़ने वाले हैं। तो आप बस इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिए, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन जाकर देख लीजिएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी नाइट की उपाधि त्याग दी? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा ऑप्शन देखते हुए। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी नाइट की उपाधि त्याग दी थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर दोस्तों। और यहाँ पे फोर्थ नंबर प्रश्न आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि जर्मनी के एकीकरण में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण थी? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि जर्मनी के एकीकरण में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण थी। उम्मीद करते हैं आप आंसर दे दिए होंगे बिस्मार्क, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इधर राइट आंसर फोर। अगर आप इंग्लिश वाले स्टूडेंट हैं तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि समय बहुत कम लेना चाहते हैं, क्योंकि आप अधिक से अधिक रिवीजन कर पाए, वही मेरा मेरा मेन मकसद है दोस्तों। अब आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी दयानंद सरस्वती और राजा राम मोहन राय दोस्तों। तो राम, आर्य समाज की जो स्थापना किया गया था दोस्तों वह दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ है? उन्नीस सौ उनतीस लाहौर, 1931 कराची और 1930 कलकत्ता और 1937 बेलगाम। तो पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा लाहौर। उन्नीस सौ जो उनतीस ईस्वी में लाहौर अधिवेशन होता है, इसमें ही पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी दोस्तों। इसके जो अध्यक्ष थे वह पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो सही आंसर हो जाएगा। और आप बस शिद्दत से अंत तक जो बने रहिएगा और चैनल पर नए जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। और आप Telegram ग्रुप से नहीं जुड़े हैं या डिस्क या व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, उसे आप जरूर जुड़ने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि जो बोर्ड एग्जाम से पहले लगभग साढ़े आठ आठ नहीं नौ बजे के करीब वायरल क्वेश्चन आ जाता है, उसे आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, उसे आप देख कर जाइएगा, वहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट वही क्वेश्चन आप वायरल कर दिया जाता है, तो उसको आप देख लीजिएगा दोस्तों, वहाँ से आप देख लीजिएगा। तो भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल खोली गई, तो प्रथम मिल जो खोली गई थी सूती वस्त्र की, तो वह खोली गई थी दोस्तों ये बम्बई में, यानी कि मुंबई में खोली गई थी। ऑप्शन और जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस शिद्दत से अंत तक जरूर बने रहिएगा, ये क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस आने वाले हैं। भा-, अखिल भारतीय भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो उम्मीद करते हैं आप आंसर लाला लाजपत राय, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए जल्दी जल्दी में करवा देते हैं दोस्तों कि हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध की समाप्ति के समय अमेरिकी राष्ट्रपति कौन थे? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि हिंद चीन क्षेत्र के अंतिम युद्ध की समाप्ति के समय अमेरिकी राष्ट्रपति कौन थे? तो उम्मीद करते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप बस शिद्दत से अंत तक जो बने रहिएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे हैं कि विक्टर इमैनुएल ने किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया है? तो विक्टर इमैनुएल ने किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया? काफ़ी अच्छा सवाल है। तो काउंट काबूर को किए थे। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस शिद्दत से अंत तक जो बने रहिएगा। और ये प्रश्न देखते हैं आप गोली की तरह उड़ा देंगे कि रक्त और लोह की नीति का अवलंबन किसने किया? काफ़ी अच्छा सवाल है कि रक्त और लोह की नीति का अवलंबन किसने किया? तो ये जो किया गया था दोस्तों यह बिस्मार्क के द्वारा अपनाया गया था। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो डी देख रहे हैं वह सही आंसर हो जाएगा। और नई आर्थिक नीति यानी कि नेप कब लागू हुई? तो नई आर्थिक नीति ये कब लागू की गई थी दोस्तों? तो अठा-, उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ बीस और उन्नीस सौ इक्कीस और उन्नीस सौ पच्चीस। तो नई आर्थिक जो नीति थी दोस्तों यह लागू की गई थी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। जो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी देख रहे हैं वह बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसका सब्जेक्टिव नहीं देखे हैं तो सब्जेक्टिव आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, उसे आप सब्जेक्टिव क्वेश्चंस देख लीजिएगा, वहाँ से क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं। अगर आप सब्जेक्टिव देख रहे हैं तो अच्छी बात है, ऑब्जेक्टिव को अच्छे से देख लीजिएगा, रिवीजन कर लीजिएगा। इंडियन स्टैट्यूटरी कमीशन का अन्य नाम क्या है? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि इंडियन स्टैट्यूटरी कमीशन का अन्य नाम क्या है? Hunter commission, Simon commission, Lee commission या सार्जेंट कमीशन? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह साइमन कमीशन था दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और महात्मा गांधी ने किस समाचार पत्र का संपादन किया था दोस्तों? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि कम-, महात्मा गांधी ने किस समाचार पत्र का संपादन किया गया था? तो ये यंग इंडिया इसका हो जाएगा आंसर। और जो कॉमनवेल्थ थी ये एनी बेसेंट के द्वारा संपादन किए गए थे। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? काफ-, काफी अच्छा सवाल है, कुरान, गीता, बाइबिल या हदीस। तो गुटेनबर्ग नामक जो व्यक्ति थे वह सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की थी? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी बाइबिल, जो कि बिल्कुल ही 100% राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। इसे जरूर इस सेशन को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में, दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप में अगर होगा तो जरूर शेयर कर, एक आदमी अगर एक के पास भी अगर शेयर करते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा दोस्तों, एक बार जरूर शेयर कर दीजिए। और यहाँ पे अशोक का अभिलेख किस लिपि में है? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि अशोक का जो अभिलेख था वह किस लिपि में था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह ब्राह्मी लिपि में था। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा ब्राह्मी लिपि। और यहाँ पे सत्रहवां प्रश्न आप देख रहे हैं अच्छे से कि बंगाल विभाजन कब वापस लिया गया था। जो बंगाल विभाजन हुआ था वह 1905 ईस्वी में हुआ था और सूरत अधिवेशन उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुआ था। और जो, जो बंगाल विभाजन जो वापस लिया गया था वह 1911 ईस्वी में वापस लिया गया था दोस्तों, याद रखिएगा। और उन्नीस, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में जो कलकत्ता पहले राजधानी थी देश की वह 1911 में वापस लिया गया, जिससे कोलकाता को नई दिल्ली में स्थापित कर दिया गया था उसी समय। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और रूस में दासत्व समाप्त किया गया, काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि रूस में कब दासत्व समाप्त किया गया किया गया दोस्तों? अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ सत्तर। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह अठारह सौ इकसठ ईस्वी में रूस में दासत्व समाप्त कर दिया गया था। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाए हो जाएगा दोस्तों। आप बस शिद्दत से इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिए, काफ़ी अच्छी सवाल है ये क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट यहाँ से लड़ने वाले हैं। तो किस सम्मेलन में एक मई को मजदूर दिवस मनाने का निर्णय लिया गया? प्रथम अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन और क्योटो सम्मेलन। तो किस सम्मेलन में एक मई को मजदूर दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख रहे हैं कि हो ची मिन्ह की सरकार थी, तो हो ची मिन्ह की जो सरकार थी क्या दक्षिणी वियतनाम में, उत्तरी वियतनाम में, पश्चिमी वियतनाम में या पूर्वी वियतनाम में? तो हो ची मिन्ह की जो सरकारें थी वह दोस्तों क्या था कि वह थी उत्तरी वियतनाम में। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो इन नॉर्थ वियतनाम इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, B is the right answer for this question दोस्तों।
और वार एंड पीस किसने लिखी? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि वार एंड पीस किसके द्वारा लिखा गया था दोस्तों? Karl Marx, Tolstoy, Leo Tolstoy या बर्नार्ड शॉ और दोस्तोवस्की। तो ये वार एंड पीस नामक जो पुस्तक थी वह लियो टॉल्स्टॉय के द्वारा लिखा गया था दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ नब्बे या उन्नीस सौ नवासी। तो सोवियत संघ की जो विघटन हुआ था वह उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में ही हुआ था दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हों तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। पटना को अजीमाबाद नाम किसने दिया? तो पटना को अजीमाबाद जो नाम था दोस्तों वह किसके द्वारा दिया गया था दोस्तों? वह आजिम उस शान के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की? काफी अच्छा सवाल है। बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, अजातशत्रु या डी है इनमें से कोई नहीं। तो पाटलिपुत्र नगर की जो स्थापना जो किया गया था दोस्तों यह किया गया था चंद्र सॉरी यह अजातशत्रु के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी अजातशत्रु। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की गणना किस संस्था द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रीय आय की गणना किस संस्था के द्वारा की जाती है? काफी अच्छा सवाल है। तो इसका केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये गणना की जाती है दोस्तों, ये संस्था होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि योजना आयोग का गठन कब हुआ? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि योजना आयोग का गठन कब हुआ दोस्तों? पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास, पंद्रह मार्च उन्नीस सौ इक्यावन, एक जनवरी दो हज़ार एक और एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह। तो योजना आयोग का जो गठन हुआ था यह हुआ था पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास ईस्वी को हुआ था। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस शिद्दत से अंत तक इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चंस आने वाले हैं। अगर आप सब्जेक्टिव क्वेश्चंस नहीं देखे हैं तो आप जरूर देखने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है। अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो जरूर ज्वाइन हो जाएगा हो जाएगा दोस्तों, और या Telegram ग्रुप से। उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्तियों का स्वामित्व होता है। तो उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्तियों का जो स्वामित्व होता है क्या होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और गैस और बिजली उत्पादन किस क्षेत्र में आते हैं? गैस और बिजली, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह द्वितीय क्षेत्र में आता है, सेकेंडरी सेक्टर में आते हैं। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा सेकेंडरी सेक्टर। और बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका और इसकी राजधानी टाका। तो याद रखिएगा टाका इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश की राजधानी ढाका और इसकी टाका इसकी मुद्रा होती है। और प्रोमो यूनुस, प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस का संबंध किस देश से है? तो काफ़ी महत्व, भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान या ईरान। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों तीस का, वह हो जाएगा पाकिस्तान। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B is the right answer for this question दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि प्राथमिक कृषि साख समिति कृषकों को किस प्रकार का ऋण प्रदान करता है या करती है? तो प्राथमिक कृषि साख समिति कृषकों को किस प्रकार का ऋण प्रदान करती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह अल्पकालीन अल्पकालीन के लिए देता है, यानी कि बहुत ही कम समय के लिए देता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा और जो विश्व बैंक होता है वह दीर्घकालीन ऋण देता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे जवाहर रोजगार योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई? तो जवाहर रोजगार योजना क्या उन्नीस सौ पचास, पचासी, उन्नीस सौ बयासी या उन्नीस सौ नवासी या उन्नीस सौ नब्बे? तो जवाहर रोजगार योजना जो प्रारंभ हुई थी वह हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में प्रारंभ हुई थी, याद रखिएगा। आंसर आपको मालूम होगा, जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों। और मनरेगा में एक वर्ष में कितने दिन का रोजगार देने की गारंटी दी जाती है मनरेगा में? तो पहले इसका न, नरेगा था, उसके बदलते बदलते मनरेगा आजकल बोले बोला जा रहा है। तो मनरेगा में एक वर्ष में कितने दिन का रोजगार देने की गारंटी होती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हो जाएगा दोस्तों वह सौ दिनों के लिए होता है, लगभग तीन मंथ से अधिक थोड़ा सा दिन, यानी कि सौ दिन के लिए होता है। और यहाँ पे उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने राज्य आयोग हैं? तो उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने राज्य आयोग हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों चौंतीस का हो जाएगा पैंतीस आयोग। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस सेशन को अधिक से अधिक जरूर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में। और प्रो प्रो पी सी महालनोबिस की अध्यक्षता में किस समिति का गठन किया गया था दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा पैंतीस का वह हो जाएगा राष्ट्रीय आय समिति। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे उपभोक्ता उपभोग व्यय और बचत का योग क्या कहलाता है? तो उपभोग व्यय और बचत का जो योग होता है वह जानते हैं दोस्तों क्या कहलाता है? वह कहलाता है आय दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा आय, यानी कि इनकम कहलाता है। और निम्न निम्न में कौन आर्थिक क्रिया का चक्रीय प्रवाह है? तो यहाँ पे पता नहीं कि निम्न में कौन आर्थिक क्रिया का चक्रीय प्रवाह होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इसका वह हो जाएगा इनमें से सभी दोस्तों, उत्पादन, आय और व्यय, ये सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। अब भारत में सर्वप्रथम आय का अनुमान कब लगाया गया था दोस्तों? भारत में सर्वप्रथम, तो भारत में जो सर्वप्रथम यह जो अनुमान लगाया गया था दोस्तों वह लगाया गया था अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में, ठीक।
लेकिन जो जो मान लीजिए वैसे तो जो जनगणना होती है, जनगणना जानते हैं वह अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में यह हुई थी और अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में क्या होता, वह अठारह सौ इक्यासी में दशकीय जो जनगणना की अवधि होती है दस वर्ष में एक बार जनगणना की जाती है, वह अठारह सौ इक्यासी से वह लागू हुई था। या, याद रखिएगा ये अठारह सौ बहत्तर हो जाएगा, ठीक, या अठारह सौ बहत्तर। और इसका जो आय की अनुमान कब लगाया गया था वह अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में याद रखिएगा। ऑप्शन और यहाँ पे जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि निम्न में से कौन सहकारिता का मूलभूत तत्व नहीं है, तो सहकारिता का मूलभूत तत्व यहाँ पे कौन सा नहीं है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए है अनिवार्य सदस्यता, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और यहाँ पे चालीस नंबर प्रश्न आप देख रहे हैं कि इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारित संरचना है, तो इसमें से कौन गैर आर्थिक आर्थिक आधारित संरचना होता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा स्वास्थ्य, यानी कि हेल्थ, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे इकतालीस नंबर प्रश्न है, संविधान का चौहत्तरवां संशोधन संबंधित है, तो संविधान का जो चौहत्तरवां संशोधन हुआ था दोस्तों, यह जानते हैं किससे संबंधित है, ये है नगरीय शासन व्यवस्था से। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। आंसर जरूर टाइप करते चलेगा। और बिहार में एक नगर निगम में अधिकतम कितने वार्ड हो सकते हैं, तो एक नगर निगम में पूछा है, तो बिहार में जानते हैं कितने हो सकते हैं, इसमें पचहत्तर हो सकते हैं अधिकतम। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो डी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे चिपको आंदोलन संबंधित है, तो चिपको आंदोलन ये जानते हैं उत्तराखंड में हुआ था और ये सुंदरलाल बहुगुणा से संबंधित रखता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन क्यों किया गया है, तो नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन जो किया गया है दोस्तों, यह जानते हैं किसके लिए किया गया था, यह किया गया था लोकतंत्र की स्थापना हेतु। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आंसर जरूर आपको मालूम होगा, जरूर टाइप करते चलेगा, यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं। और आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं देखें इसका तो आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है। चैनल पर नए जुड़े तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहु बहुजन समा, समाज पार्टी की स्थापना किसने की, तो बहुजन समाज पार्टी की जो स्थापना किया गया था दोस्तों, यह जानते हैं यह कासिम राम के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और दल बदल कानून लागू होता है, तो दल बदल कानून जो वह नौवा समिति जो 1950 ईस्वी में जो संशोधन हुआ था, प्रथम संशोधन, ये संविधान संशोधन ये 10 से संबंधित है। ये दल बदल कानून जो लागू होता है, यह जानते हैं किस पर लागू होता है? यह सांसदों और विधायकों पर लागू होता है, क्योंकि जो सांसदों और विधायक अलग-अलग पार्टियों में जाकर वो अपनी जो शक्ति होती है वह अधिकतर बढ़ा देते हैं, जिससे वह उसकी पार्टी जीत जाती है, यानी कि दल बदल अपनी सीटों को कर लेते हैं। तो सांसदों और विधायकों पर यह लागू होती है। और झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ? तो झारखंड बिहार से जो पृथक हुआ 15 नवंबर 2000 में ये पृथक हो गया था दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और 48 नंबर प्रश्न आप देख रहे हैं कि इनमें से कौन संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है? लिखित संविधान, एक एक शासन व्यवस्था, सर्वोच्च न्यायपालिका, शक्तियों का विभाजन। तो इनमें से कौन संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा एक कहरी शासन व्यवस्था हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा सिंगल गवर्नमेंट। लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो लोकसभा में चुने गए सदस्यों की संख्या अगर कुल कहेगी तो यह 550 होती है। और यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या कितनी होती है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा पाँच सौ तिरालीस दोस्तों, क्योंकि अभी पाँच सौ तिरालीस ही चुने जाते हैं, याद रखिएगा। अधिकतम ये 550 हो सकते हैं, याद रखिएगा। और यहाँ पे पूर्व पूर्व में बांग्लादेश जाना जाता था, तब पूर्व में बांग्लादेश जो था दोस्तों वह जानते हैं किसके नाम से जाना जाता था? यह जाना जाता था पूर्वी पाकिस्तान के नाम से। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाए। और पश्चिमी पाकिस्तान के आजकल पाकिस्तान यानी कि नल्ला कहते हैं, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाए, नल्ला पाकिस्तान। और वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना किसे कहते हैं? तो वेस्ट इंडीज से तो सबको ही वाकिफ होंगे, आंद्रे रसेल, क्रिस गेल या कीरन पोलार्ड। वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना किसने की? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में हुआ। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो डी है वो राइट आंसर है उन्नीस सौ अंठावन। वेस्ट इंडीज खिलाड़ी को आखिर कौन नहीं जान पाता है? आईपीएल में तो उन्हीं का तो बोलबाला चलता है वेस्ट इंडीज खिलाड़ियों का दोस्तों। इंडिका के लेखक कौन है? काफ़ी अच्छा सवाल है दोस्तों कि इंडिका के लेखक कौन है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर जो सी है मेगास्थनीज, वो राइट आंसर हो जाएगा इंडिका के लेखक के। और यहाँ पे विश्व का सबसे बड़ा लोकां-, लोकतांत्रिक देश कौन सा है? सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा जो है दोस्तों वह है भारत, ठीक। और सबसे बड़ा जो संविधान भी है वह भारत का ही संविधान है, याद रखिएगा। और प्रथम जो संविधान जो लागू किया गया था वह अमेरिका में लागू किया गया था, याद रखिएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देखें, वो यन सन सू की किस देश के नागरिक हैं? तो यन सन सू की जो थे दोस्तों यह थे म्यांमार के। ऑप्शन नंबर सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए जल्दी जल्दी में करवा देते हैं कि क्षेत्रवाद की भावना का कुपरिमाण क्या होता है। तो क्षेत्रवाद की भावना की कुपरिमाण जो होता है दोस्तों यह होता है अलगाववाद। ऑप्शन नंबर जो डी है वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। और छप्पन प्रश्न आप देखेंगे दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो स्थित है दोस्तों वह यूपी में स्थित है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो डी है वो राइट आंसर।
हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देखेंगे भारत की प्रथम राष्ट्रीय जल नीति कब अपनाई गई थी? तो भारत की प्रथम जल प्रथम राष्ट्रीय जल नीति जो अपनाई गई थी दोस्तों, यह अपनाई गई थी सितंबर उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे विश्व में सर्वाधिक के वनावरण वाला देश कौन सा है? तो वो है ब्राजील, जिसे हम लोग अमेजन का वर्षा वन के नाम से हम लोग जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा ब्राजील दोस्तों। और यहाँ पे उनसठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे किस मृदा में ह्यूमस की मात्रा नगण्य होती है, यानी कि थोड़ा सा होती है, यानी कि तनी सुख होती है, तो किस मृदा में ह्यूमस की मात्रा नगण्य होती है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यह उनसठ का यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो देख रहे हैं लेटेराइट मृदा, जो उसकी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र कौन है? तो भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक जो क्षेत्र है दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है डिगबोई, वह राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आसाम में पड़ता है। इनमें से कौन रोपण फसल है? तो रोपण फसल के रूप में यहाँ पे बताना है कौन सा है, तो इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा all of these is the right answer for this question. दोस्तों सेशन अच्छी लग रही हो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जीवन रेखा रेल कब चलाई गई थी? तो जीवन रेखा रेल यह जो चलाई गई थी दोस्तों, यह चलाई गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि कांवर झील कहाँ है? दरभंगा में, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय। तो कांवर झील जो उपस्थित है दोस्तों यह बेगूसराय में स्थित है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। आप बस शिद्दत से इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिएगा। अगर एक बार में समझ में नहीं आए तो एक से दो बार रिवीजन कर लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा। और सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिए गए हैं, वहाँ से आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन देख सकते हैं। किस राज्य में संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पारित किया गया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा चौंसठ का, यह हो जाएगा option number D, this the right answer for this question दोस्तों। और यहाँ पे इनमें से कौन अकार्बनिक खनिज है? कोयला, पेट्रोलियम, अभ्रक और प्राकृतिक गैस। तो इनमें से कौन अकार्बनिक खनिज है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर अभ्रक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब भारत में किस राज्य में सर्वाधिक मैंग्रोव वन है? तो भारत में पूछा है, तो भारत में किस राज्य में सर्वाधिक मैंग्रोव वन है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह पश्चिम बंगाल में है। ऑप्शन हो जाए बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे कौन कोयला का सबसे घटिया किस्म कौन सा है? तो कोयला का सबसे अच्छा जो है वह एंथ्रासाइट होता है और सबसे घटिया जो होता है वह बी टू मिनस होता है। ऑप्शन नंबर जो बी है वो राइट आंसर हो जाएगा सड़सठ का, सॉरी बी, सॉरी बी टू मिनस नहीं, सॉरी ये पीठ होता है। ऑप्शन हो जाए यहाँ पे जो डी है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पीठ होता है ऑप्शन नंबर जो डी, सॉरी यहाँ पे डी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा।
और यहाँ पे देख रहे हैं भारत में चाय की कृषि कहाँ से शुरू हुई थी? तो चाय की कृषि जो हुई थी दोस्तों यह हुई थी असम से दोस्तों, सर्वप्रथम असम है। और सबसे अधिक जो चाय अभी के डेट में जो मिलता है वह असम और बंगाल में मिलता है, यानी कि पश्चिम बंगाल में, याद रखिएगा। अब पायराइट किस प्रकार की खनिज है? तो पायराइट, तो पायराइट जो होता है दोस्तों यह एक प्रकार का धात्विक खनिज होता है। ऑप्शन में जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा, मेटेलिक होता है। भारत का पहला परमाणु शक्ति संयंत्र कौन है? तो पहला परमाणु शक्ति संयंत्र जो है दोस्तों यह है तारापुर। ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे हैं कोडरा, कोडरमा का संबंध किस खनिज से है? कोडरमा का संबंध, तो कोडरमा का जो संबंध है दोस्तों यह अभ्रक से है, माइका से होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप बस शिद्दत से इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से याद कर लीजिएगा। किस देश ने ओपेक की सदस्यता त्याग दी थी? तो यानी कि त्याग दी है, तो किस देश से ओपेक की? तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा जो कतर था, कतर इसकी राजधानी दोहा है, तो यही ओपेक की सदस्यता त्याग दी है। ऑप्शन जो डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे हैं स्क्रीन पर कि इनमें से कौन जूट का अग्रणी उत्पादक है? तो जूट का अग्रणी जो उत्पादक के रूप में यहाँ पे जो दिखाया गया है वह है भारत। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आसवन बांध किस नदी से संबंधित है? तो आसवन बांध जो होता है दोस्तों यह किस नदी से संबंधित, ये नील नदी से संबंधित रखता है। ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पचहत्तर नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो आतंकवाद जो होता है ये प्राकृतिक आपदा नहीं होता है। ऑप्शन नंबर डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और विनाशकारी भूकंप से बिहार किस वर्ष प्रभावित हुआ? तो विनाशकारी भूकंप से, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह छिहत्तर का डी हो जाएगा, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे सेशन अच्छी लग रही है इसे लाइक जो कीजिए दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बाढ़ के समय कौन सी स्थान सुरक्षित है? तो ऊंची भूमि ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रश्न को कि भूस्खलन से अभिप्राय क्या है? तो भूस्खलन से में क्या होता है कि मलबों का खिसकना भी, चट्टानों का खिसकना, चट्टानों का गिरना। ऑप्शन जो डी है वो राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे उनहत्तर नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि आकस्मिक प्रबंधन का प्रमुख घटक क्या है? तो आकस्मिक प्रबंधन का जो प्रमुख घटक जो होता है यह इनमें से सभी हो जाएगा, स्थानीय प्रशासन, स्वयंसेवी संगठन और स्थानीय लोग भी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे अस्सी नंबर प्रश्न आप देख रहे हैं कि भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए? तो भूकंप संभावित क्षेत्रों के में भवनों की जो आकृति होनी चाहिए यह जानते हैं क्या होनी चाहिए? यह आयताकार होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर जो डी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जो कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसका मान लीजिए अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखना चाहते हैं सब्जेक्टिव इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, इसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन देख सकते हैं बिल्कुल ही आसानी वे से। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, अभी के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू।